हम अबेकस की वन बनाने के लिए अबेकस की एक रॉड लेंगे और वैल्यू बार पर वन लगा देंगे। अगर हमें सेवन बनाना है तो सेवन बनाने के लिए हम एक रॉड लेंगे और ड्रॉ कर देंगे फाइव, सिक्स, सेवन। अब अब हम वन से नाइन तक अबेकस टूल पर ड्रॉ करके दिखाएंगे। वन बनाने के लिए हम वैल्यू बार पर एक बीड बनाएंगे, ये बन गया हमारा वन। टू बनाने के लिए हम वैल्यू बार पर टू beads बनाएंगे। अब वैल्यू बार के साथ दो beads बनाई हमने तो ये बन गया टू। थ्री बनाने के लिए हम थ्री beads लगा देंगे। फोर beads बनाएंगे तो हमारा बन जाएगा फोर। अगर हमें फाइव बनाना है, अबेकस में हमारे पास नीचे सिर्फ चार beads होती हैं, तो हम एक और बीड तो लगा नहीं सकते। तो अबेकस के अंदर हम फाइव कैसे बनाते हैं ये देखेंगे। अबेकस के अंदर हमें फाइव बनाने के लिए पहले एक सिंगल रॉड ड्रॉ करेंगे और वैल्यू बार के ऊपर जब हम एक बीड लगाएंगे तो ये हमारा फाइव बन जाएगा। आप देख सकते हैं अबेकस टूल पे वन टू थ्री फोर ऊपर एक ही बीड होती है। ये बीड फाइव को रिप्रेजेंट करती है। जब हमने इस बीड को वैल्यू बार की तरफ ले गए तो ये हमारा फाइव बन गया। अब सिक्स बनाने के लिए हम फाइव के साथ एक बीड और ड्रॉ करेंगे तो ये बन गया हमारा सिक्स। सेवन बनाने के लिए हमें फाइव के साथ दो beads लगानी पड़ेंगी, एक लगी हुई है और दूसरी beads हम बीड हमने ड्रॉ कर दी, तो ये बन गया हमारा सेवन। अब एट बनाने के लिए एक बीड और लगा देंगे और नाइन बनाने के लिए हम एक बीड और ड्रॉ कर देंगे, तो ये बन गया हमारा नाइन। एक रॉड पर मैक्सिमम हम नाइन तक ही बना सकते हैं। वन टू थ्री फोर और ऊपर वाली बीड की वैल्यू फाइव होती है। तो यही चीज।